Good evening friends, welcome to another session of Share Academy. Date है आज दो अप्रैल, रात के बज रहे हैं बारह बजकर छत्तीस मिनट। लेट नाइट स्टडीज़ चल रही हैं फ्रेंड्स, और इसी स्टडी का एक बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं आज। ब्रदर, आप में से वो लोग जो रेगुलर व्यूअर्स हैं हमारे, उन्हें बहुत ही अच्छी तरह से मालूम है कि जो एक तारीख का सेशन था हमारा, उसमें हमने आपके साथ में एक पर्टिकुलर स्टडी शेयर की थी। जो स्टडी थी रिगार्डिंग जो भी हमारे पास में डाटा आता है, वो लोग जो स्टॉक मार्केट के चैनल्स यूट्यूब पर देखते हैं उनका। सो जो हमारा पर्टिकुलर चैनल है, इसको जितने भी लोग देखते हैं, इसको अगर आप ध्यान से एक बार गौर करेंगे तो इसमें तकरीबन 81% लोग ऐसे हैं जो मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल करते हैं। नाउ आज की रेट में हमारा जो सब्सक्राइबर बेस है वो तकरीबन 56,000 के करीब है, फिफ्टी नाइन थाउजेंड माफ़ कीजिएगा, और पर डे तकरीबन 1700 टू 1800 के करीब लोग होते हैं जो आमतौर पर देखते हैं वीडियोस को। एक वीडियो के ऊपर 15,000 से 16,000 तक व्यूज़ आते हैं। अब इसमें अगर आप इस डाटा को ध्यान से देखिए तो 81% लोग ऐसे हैं जो मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल करते हैं इन सेशंस को देखने के लिए। यानी भाई मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कोई कर रहा है तो इसका मतलब है कि मैक्सिमम टाइम वो मोबाइल फ़ोन्स का ही यूज़ करता है सेशन से जुड़ने के लिए। तो अगर वो सेशन से जुड़ने के लिए मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहा है तो फिर वो मार्केट पढ़ने के लिए भी मोबाइल फ़ोन का ही इस्तेमाल करता होगा। तो इसका मतलब है कि जो हमारे व्यूअर्स हैं उसमें कंप्यूटर्स, टीवीज़ या लैपटॉप के थ्रू देखने वाले कम हैं, मोबाइल फ़ोन्स के थ्रू देखने वाले ज़्यादा हैं। अब अगर आपके पास में ये डाटा है तो एक बड़ा मेजर क्वेश्चन आपके सामने खड़ा होता है, वो ये है कि अगर 81% लोग मोबाइल के थ्रू देखते हैं तो हमारा एक बेसिक क्वेश्चन है कि क्या सिर्फ मोबाइल का यूज़ करके आप स्टॉक मार्केट सीख सकते हैं या नहीं। ये सबसे बेसिक क्वेश्चन है और यही हमने पूछा भी था लोगों से कि आप में से कितनों को ऐसा लगता है कि क्या सिर्फ मोबाइल का यूज़ करके स्टॉक मार्केट सीखा जा सकता है या नहीं। तो आज का जो ये सेशन है बिल्कुल छोटा सा सेशन रखेंगे। इस सेशन के क्लोज होते तक आप ये जान पाएंगे कि अगर आप केवल मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं मार्केट के अंदर तो क्या आप स्टॉक मार्केट सीख सकते हैं या नहीं। ओके, अब ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स, वो लोग जो रेगुलर व्यूअर हैं हमारे, उनको पता है कि इन्वेस्टमेंट मार्केट में अगर करना है तो आपको दो चीज़ें मार्केट के बारे में जाननी चाहिए। एक है कि आपको कंपनीज पढ़ना आना चाहिए, वो है fundamental analysis कि कंपनी का बैलेंस शीट कैसा है, कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसा है, कंपनीज के स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेसेस क्या हैं। और सेकंड चीज़ है कंपनी का चार्ट या technical analysis कि स्ट्रॉन्ग कितना है चार्ट, करंटली डाउन ट्रेंड में है या अप ट्रेंड में है, खरीदने लायक है या नहीं। ये दो इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास में हो तो आपके पास में एक बढ़िया डिसीजन करने लायक इन्फॉर्मेशन हो जाती है कि कोई शेयर खरीदने लायक है या नहीं। अब अगर आपके पास में केवल मोबाइल फ़ोन है तो आगे आने वाले इस सेशन में हम आपको एक पर्टिकुलर सेटअप बता रहे हैं फ्रेंड्स। इस सेटअप को बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर ये सेटअप आप इस्तेमाल करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन्स में तो आप तकरीबन 90 टू 95% किसी भी कंपनी का एनालिसिस उतनी ही अच्छी तरह से कर सकते हैं जितना अच्छे तरीके से हम लोग करते हैं, या फिर आप हमसे भी पार जा सकते हैं। ओके, सो सबसे पहली चीज़ जो आपके मोबाइल फ़ोन्स के अंदर होनी चाहिए वो है ये एक ऐप है जो आपको गूगल प्ले पर मिल जाएगी, that is B S E India on mobile. Now अब इस ऐप की इंपॉर्टेंस क्या है, इस बात को समझिएगा। चूँकि ये सीधे बी एस ई की ऐप है, तो जब आप किसी कंपनी का बैलेंस शीट पढ़ना चाहते हैं एट ए ग्लांस, देखिए पहली बार में जैसे आपको कंपनी का नाम पता चला भारती एयरटेल, तो सबसे पहला काम आपका ये होता है ये जानना कि हाँ देखने में मोटा मोटी कंपनी कैसी है, ठीक ठाक है या नहीं। तो वो फंडामेंटल वाला पार्ट जो है वो आपको बी एस ई इंडिया जो ये ऐप है इस ऐप में मिल जाएगा, मोटा मोटी इसके फंडामेंटल्स आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हर जो मार्केट की जो भी ऐप है वो डेली मार्केट तो कवर करती है, तो हम लोग उसके बारे में नहीं जा रहे हैं। कंपनीज का मोटा मोटी फंडामेंटल्स अगर आपको जानना है तो वो आपको सीधे बी एस ई इंडिया की साइट पर मिल जाएगा। ये साइट अपने पास में, ये ऐप जो है पर्टिकुलर, ये अपने पास में ज़रूर रखिए अपने मोबाइल में। और किसी भी कंपनी को पढ़ने के लिए जो सबसे पहला स्टेप आपको लेना चाहिए वो है कि इस साइट पर, इस ऐप पर जाइए पर्टिकुलर और इसका कंपनी का डाटा जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पहले आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। एक बार अगर आपको ये लग गया कि ये कंपनी चलो थोड़ी बहुत अच्छी है और फंडामेंटल्स इसके ठीक ठाक लग रहे हैं, ये कंपनी खरीदने लायक है, देन सेकंड इन्फॉर्मेशन है कि आपको थोड़ी सी इन डेप्थ स्टडी करनी है। तो वो इन डेप्थ स्टडीज़ क्या होती हैं, हर कोई जानता है कि मनी कंट्रोल की ऐप सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ऐप है मार्केट के अंदर, ठीक है ना। इस ऐप के अंदर आप जाएंगे तो आपको इसमें फंडामेंटल्स थोड़े से और ज़्यादा मिलेंगे, आप इसके अंदर घुसेंगे और ज़्यादा फंडामेंटल्स क्लोजली मिलेंगे आपको, कैश फ्लोज भी मिलेंगे आपको, रेशियोज भी मिलेंगे। तो उसी कंपनी को और बेहतर तरीके से अगर आपको समझना है तो आप मनी कंट्रोल के अंदर जाइए। अब इस मनी कंट्रोल की एक खासियत क्या है कि आपको उसी पर्टिकुलर शेयर, मान लीजिए आप भारती एयरटेल के बारे में डिस्कशन करना चाहते हैं या उसको पढ़ना चाहते हैं तो उसकी इन्फॉर्मेशन तो मिलेगी, उसके साथ उसके बारे में न्यूज़ भी आपको यहीं मनी कंट्रोल पे मिल जाएंगी। प्लस कुछ दूसरे जो लोग हैं जो स्टडी करते हैं कंपनीज़ की, उनकी रिपोर्ट्स भी आपको इसी मनी कंट्रोल पे मिल जाएंगी। तो एक ही कंपनी की थोड़ी सी इन डेप्थ रिपोर्ट भी आपको इस पर्टिकुलर वेबसाइट, ये जो ऐप है पर्टिकुलर, इस ऐप के ऊपर मिलेगी। नाउ अब इसके बाद में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आपको फंडामेंटल्स थोड़े थोड़े पता चलने लगे, देन डीप में अगर आपको फंडामेंटल्स जाने, आपको और थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ना है कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में, कंपनी के बारे में, तो एक तीसरी पर्टिकुलर चीज़ है ब्रदर जिसकी ऐप आपको नहीं मिलेगी, दैट इज़ स्क्रीनस डॉट इन। ठीक है, ये एक बहुत अच्छी वेबसाइट है, इसकी जो है आपको ऐप नहीं मिलेगी। तो अगर आपको ऐप नहीं मिलेगी तो आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं। आप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम, सफारी या फिर ओपेरा ब्राउज़र, जो भी ब्राउज़र आप डाउनलोड कर सकते हैं उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद सीधे उसमें आपको ये उस ब्राउज़र में आप खोल सकते हैं। अब ऐप की खासियत क्या होती है कि जब आप ऐप इस्तेमाल करते हैं तो बड़ी आसानी से चल जाता है, ब्राउज़र में थोड़ी सी दिक्कत होती है। आप जब गूगल क्रोम डाउनलोड करेंगे मोबाइल में फिर उसके बाद उसमें चलाएंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होगी। बट हम बताते हैं आपको कि अगर आप बी एस ई और मनी कंट्रोल सफिशिएंट ढूंढ लेते हैं, अगर इन दो ऐप्स का आप इस्तेमाल करते हैं तो आप ये जानिए कि कंपनी को आप सत्तर से अस्सी परसेंट तक अच्छी तरह से कंपनी की जानकारी आप उठा लेंगे। इसके बाद अगर आप और ज़्यादा इन डेप्थ पढ़ना चाहते हैं तो फिर स्क्रीनस डॉट इन जो है वो क्रोम के थ्रू अपने मोबाइल में खोल सकते हैं। ना इतनी ऐप के बाद एक, एक ऐप जो मस्ट आपके मोबाइल में होनी चाहिए, that is investing dot com. Now ये ऐप कंपनीज़ के चार्ट एनालिसिस के लिए बहुत ही बढ़िया ऐप है, ठीक है। इस ऐप को आपके मोबाइल फ़ोन में होना ही चाहिए। कंपनीज़ के चार्ट पढ़ने के लिए ये ऐप बहुत शानदार है। अब ऐसा क्यों है तो इसको समझिएगा कि मनी कंट्रोल की ऐप जब आप खोलते हैं तो मनी कंट्रोल की ऐप में आपको सिर्फ प्राइस एक्शन मिलेगा और वॉल्यूम मिलेगा। हाउएवर अगर आप थोड़ा सा नॉलेज रखते हैं मार्केट के बारे में इन डेप्थ, तो इन दो के अलावा आपको तीसरी चीज़ की ज़रूरत पड़ती नहीं है कभी भी। लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनको अपना चार्ट थोड़ा सा सजाने में मज़ा आता है, वो कहते हैं कि नहीं चार्ट थोड़ा भरा भरा लगता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है, तो उनको इंडिकेटर्स पसंद होते हैं। अब वो इंडिकेटर्स आपको इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है। इस ऐप में आपको सफिशिएंट इंडिकेटर मिलेंगे जिन इंडिकेटर्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में क्या होता है कि आपको थोड़ी सी मदद मिल जाती है ना। इंडिकेटर्स बेसिकली करते क्या है कि जैसे एक छोटा बच्चा साइकिल चलाना सीखता है तो उसके जो सपोर्टर दो पहिए लगे होते हैं ना साइड में, इंडिकेटर्स वैसा ही काम करते हैं कि जब नया नया आदमी कोई चार्ट सीख रहा होता है मार्केट का कोई, अ, कोई भी एक खिलाड़ी, तो उसको वो सपोर्टर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। जैसे जैसे आपको टाइम बीतता जाता है वैसे वैसे आप इन सपोर्टर्स को यानी इंडिकेटर्स को आप हटा सकते हैं यहाँ से। एक सेकेंड ऐप है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दैट इज़ मार्केट पल्स। ये भी सेम वैसी ही ऐप है जैसे कि इन्वेस्टिंग डॉट कॉम है। चार्ट्स स्टडीज़ करने के लिए बहुत ही शानदार है ना। वो आप, आप कंपेरेटिव स्टडी देखिएगा कि ये मनी कंट्रोल का चार्ट है जो कि बिल्कुल सिंपल आपको मिलेगा। वहीं दूसरी तरफ मार्केट पल्स का आप चार्ट देखेंगे तो मार्केट पल्स में आपको थाउजेंड, अ, इन्फॉर्मेशन मिलेगी, साथ ही आपको अनलिमिटेड इसमें ऑप्शंस मिलते हैं। आपको A D X, R S I, Aroon, मतलब मूविंग एवरेजेस, आप नाम लीजिए, मैकडी, बोलिंजर बैंड्स, मतलब आप नाम लीजिए, सुपर इंडिकेटर, सब कुछ मिलेगा आपको इसके अंदर, ठीक है। सो फंडामेंटल्स अगर आपको पढ़ने हैं तो B S C, India, money control और screeners dot in. Then technicals के अंदर अगर आपको जाना है तो investing dot com, market pulse. Now अगर आप इतनी ऐप्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, यकीन मानिए आप सबसे बढ़िया, अ, जो है सिस्टम ले लीजिए एक पंद्रह बीस स्क्रीन वाला, और एक कंपनी को आप स्टडी करिए उस पर, और हमको दे दीजिए मोबाइल फ़ोन्स इतनी ऐप्स के साथ में, और हम मोबाइल फ़ोन पर स्टडी करते हैं। जितनी इन्फॉर्मेशन आप उसके अंदर निकाल सकते हैं उतनी ही इन्फॉर्मेशन हम आपको यहाँ पर निकाल के दे देंगे। बेसिकली होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, जब आप कंप्यूटर स्क्रीन पर कोई चीज़ एनालाइज करते हैं तो आपको टाइम कम लगता है। क्यों? डाटा बड़ा आता है, स्क्रीन बड़ी आती है, आप कम टाइम के अंदर ज़्यादा एनालाइज कर पाते हैं। मोबाइल के अंदर आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, बस इतना है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आप केवल मोबाइल पर, अ, कंपनीज स्टडी करते हैं तो आपके ऊपर कोई दबाव है या आप नहीं कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ एक चीज़ चाहिए होती है, वो होती है ज़ील। अगर आप सीखना चाहते हैं मार्केट के अंदर तो आपको कोई चीज़ रोक नहीं सकती। आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि आपको रास्ता कौन सा इस्तेमाल करना है, आपको कौन सी, अ, ऐप्स इस्तेमाल करनी है। अगर आप सही ऐप्स का इस्तेमाल करेंगे तो आप अच्छी तरह से जान जाएंगे। आप में से हर कोई जानता है कि हम लोगों ने पेड कोर्सेज कभी भी इस्तेमाल नहीं किए, बावजूद इसके हमारी technical analysis बिजनेस चैनल पर आने वाले किसी भी एक जो सबसे बढ़िया टेक्निकल एनालिस्ट हैं उनके बराबर होती है। उसकी वजह क्या है? वजह है कि ज़ील है सीखने की। तो अगर आपके अंदर ज़ील है सीखने की और आप चाहते हैं सीखना, तो केवल मोबाइल फ़ोन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं, ये पर्टिकुलर सेटअप का इस्तेमाल करिए आप, B S C Money Control, Screeners dot in, investing dot com, Market Pulse. इतना आपके लिए मोर देन सफिशियंट है। इसको रेगुलर अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको किसी भी कंप्यूटर स्क्रीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन अफोर्ड कर सकते हैं, लैपटॉप या कंप्यूटर, तो आप बिल्कुल करिए। उससे होगा क्या कि थोड़ा सा टाइम बचेगा। जितने टाइम में आप मोबाइल फ़ोन पर एक कंपनी स्टडी करेंगे उतने ही टाइम में आप, अगर आप लैपटॉप या बड़ी स्क्रीन इस्तेमाल करते हैं तो दो कंपनीज आप एनालाइज कर पाएंगे। ठीक है, सिर्फ इतना ही है। बाकी अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, ये सेटअप यूज़ करेंगे आप, कोई कारण ही नहीं है कि आप कंपनीज नहीं पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन वही अवेलेबल होती है मोबाइल फ़ोन्स पर भी, वही अवेलेबल होगी आपको जो आप कंप्यूटर स्क्रीन इस्तेमाल कर रहे हैं उसके ऊपर। सो फ्रेंड्स, छोटा सा सेशन रखना था हमको, बट इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसको अवॉइड नहीं कर सकते थे। और वजह इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी कि ज़्यादातर लोग, 81% लोग के करीब मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी समस्या सीखने वालों को आती है उस समस्या का एक समाधान आपको प्रोवाइड करना। सेशन छोटा रखने की कोशिश की थी हमने, क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ बताने के लिए था नहीं इसमें, टू द पॉइंट बात करनी थी। 11 मिनट के अंदर सेशन कंप्लीट हो गया है। उम्मीद है कि जो आज का ये सेशन है फ्रेंड्स वो आप लोगों को पसंद आया होगा। अब आप में से अगर किसी के पास में नहीं है, सो काइंडली ये कंपनी, ये ऐप्स डाउनलोड करके और उसके बाद एक कंपनी का एनालाइज करके देखिए। अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपको किसी भी तरह की, तो काइंडली अपने जो प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर डाल दीजिएगा हमको, और बताइएगा कि क्या इश्यूज़ आपको आ रहे हैं, तो उन इश्यूज़ का सोल्यूशन फिर हम किसी एक लाइव सेशंस के दौरान, नहीं तो फिर एक अगला वीडियो बनाकर आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे उन क्वेश्चंस का एक सोल्यूशन हम आपको उसी वीडियो में प्रोवाइड कर देंगे। सो सेशन का मकसद था फ्रेंड्स आप लोगों के लिए एक हेल्प प्रोवाइड करना। Comment बॉक्स में जाकर हमें ज़रूर बताइएगा कि क्या ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा है या नहीं, और अगर किसी और टाइप की आपको इशू आ रहा है स्टडी करने में कंपनीज़ को, तो काइंडली कमेंट बॉक्स में जाकर हमें ज़रूर बताइए। फर्स्ट टाइमर हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, सीखते रहिए, पढ़ते रहिए। याद रखिएगा मार्केट के अंदर सिर्फ दो ही आपके साथी हैं, एक नॉलेज और दूसरा पेशेंस। इसके अलावा आपकी मदद और कोई भी नहीं करेगा। मुलाकात होगी आपसे अगले सेशन में। Thank you very much, bye bye.